आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है स्पर्मेटोजेनेसिस वह प्रक्रम है जिसमें विकल्प ए स्पर्मेटिडों में परिवर्तन होकर शुक्राणु बनते हैं, विकल्प बी स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटिड बनते हैं, विकल्प सी स्पर्मेटोसाइट से शुक्राणु बनते हैं और विकल्प डी प्रसुप्त शुक्राणु वीर्य स्खलन के तुरंत पहले सक्रिय हो जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें बताना है कि स्पर्मेटोजेनेसिस स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रम के अंदर कौन सी प्रक्रिया इन सभी में से होती है। तो स्पर्मेटोजेनेसिस के अंदर क्या होता है दोस्तों कि जो स्पर्मेटिड होते हैं, स्पर्मेटिड होते हैं, यहाँ पर इसे स्पर्मेटिड लिख लेते हैं, जो क्या रहते हैं, जो कि स्पर्मेटिड स्पर्मेटिड होते हैं। स्पर्मेटिड में परिवर्तन होता है स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया के अंतर्गत और धीरे धीरे परिवर्तन के द्वारा क्या बनते हैं, शुक्राणु बनते हैं। अब इसमें किस प्रकार के परिवर्तन होते हैं, तो यहाँ पर पहला परिवर्तन होता है गोल्गी अवस्था, जिसे गोल्गी अवस्था के नाम से जाना जाता है। इस गोल्गी अवस्था के अंदर जो शुक्राणु है उस शुक्राणु के सिर का निर्माण होता है, ठीक है, सिर का निर्माण होता है क्योंकि शुक्राणु सिर, धड़ और पूंछ में बटा होता है, ठीक है। दूसरी अवस्था होती है एक्रोसोम अवस्था, एक्रोसोम, एक्रोसोम अवस्था। एक्रोसोम अवस्था के अंदर क्या होगा, एक्रोसोम का निर्माण किसका दोस्तों, जो कि शुक्राणु के सिर का एक भाग होता है, सिर के ऊपर पाया जाता है। और तीसरी अवस्था होती है शुक्राणु की पूंछ का निर्माण, ठीक है। इस प्रकार जो है वो शुक्राणु निर्मित होता है किससे, स्पर्मेटिड से। तो विकल्पों को देख लेते हैं। तो पहला दिया है स्पर्मेटिडों में परिवर्तन होकर शुक्राणु बनते हैं, तो दोस्तों यही प्रक्रिया होती है स्पर्मेटोजेनेसिस के अंतर्गत, तो ये ऑप्शन होता है सही। स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटिड बनते हैं, तो दोस्तों ये हमारा सही नहीं है। स्पर्मेटोसाइट से इस शुक्राणु बनते हैं, तो दोस्तों स्पर्मेटोसाइट से शुक्राणु नहीं बनते हैं। प्रसुप्त शुक्राणु वीर्य स्खलन के तुरंत पहले सक्रिय हो जाते हैं, तो दोस्तों ये प्रक्रिया भी स्पर्मेटोजेनेसिस के अंतर्गत नहीं होती है। ये सभी प्रक्रियाएं जो हैं वे कुछ अन्य परिवर्तन के कारण होती है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर स्पर्मेटोजेनेसिस के अंतर्गत पूछी गई प्रक्रिया हमारी कौन सी होगी, विकल्प ए स्पर्मेटिडों में परिवर्तन होकर शुक्राणु बनेंगे। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।